जब भी घर से कोई family member बाहर जाता है, खास करके फीमेल या कोई टीनेज मेंबर, तो हमें उसकी चिंता लगी रहती है कि वो ठीक पहुँचे होंगे या नहीं। हम बार बार फ़ोन करके पूछते रहते हैं कि कहाँ पहुँचे। इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप कैसे आपके family members, friends को Google Map पे ट्रैक कर सकते हो, उसका लाइव location देख सकते हो और पता लगा सकते हो कि वो इस वक्त कहाँ पर है। इससे अनजान सिटी में अनजान जगह पे एक दूसरे को ढूंढने में भी आसानी हो सकती है। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा और मेरी चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा।
डे टू डे लाइफ में यूज़ होने वाली घर की छोटी बड़ी चीज़ें या टेक्नोलॉजी को कैसे ठीक करें या बेहतर कैसे बनाएं, वो मैं मेरी चैनल के ज़रिए आप लोगों को बताता रहूँगा। ऐसे वीडियो को देखने के लिए मेरी चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो शुरू करते हैं आज का वीडियो।
जिसका location देखना है उसके फ़ोन का जीपीएस मतलब location एनेबल होना चाहिए, मोबाइल में इंटरनेट ऑन होना चाहिए और Google Map ऐप अपडेट होनी चाहिए। अगर ये नहीं है तो उसे प्ले स्टोर में जाके अपडेट कर लीजिए। अब जिसका location ट्रैक करना है वो फ़ोन में Google Map ऐप ओपन कीजिए। ऊपर राइट साइड में यहाँ टैप कीजिए, जो मेनू खुलेगा उसमें location sharing को टैप कीजिए। यहाँ शेयर location पर टैप कीजिए। अब शेयर रियल टाइम location खुलेगा। ये शेयरिंग बाय डिफ़ॉल्ट एक घंटे के लिए होगा। यहाँ टैप करके इस वर्जन में आप 15 मिनट से लेकर तीन दिन तक का टाइम सेट कर सकते हैं। ये location sharing आपके सेट किए समय तक रहेगा, फिर बंद हो जाएगा। आप अपना location व्हाट्सएप, ईमेल वगैरह से भी शेयर कर सकते हैं, या फिर आप खुद बंद न करें तब तक चालू रखने का ऑप्शन भी सेट कर सकते हैं। इस ऑप्शन में आपको व्हाट्सएप, ईमेल वगैरह से शेयर करने का ऑप्शन नहीं मिलता। यहाँ आपको जिसके साथ location शेयर करना है उसे सिलेक्ट करना है। आप एक से ज़्यादा लोगों के साथ शेयर करने के लिए ज़्यादा कॉन्टैक्ट भी सिलेक्ट कर सकते हो। अब शेयर पर टैप करना है। अब जिसके साथ आपने location शेयर किया है वो आपका location Google Map पे देख सकता है। अब जिसके साथ location शेयर किया है उसके फ़ोन में Google Map खोलते हैं। ऊपर राइट साइड में यहाँ टैप कीजिए, जो मेनू खुलेगा उसमें location sharing को टैप कीजिए। यहाँ जिस जिसने इस फ़ोन के साथ location शेयर किया है वो दिखाएगा। जिसका location देखना है उसे टैप कीजिए।
मैप के आपको उसका लाइव location देखने को मिलेगा और उसके साथ वो आपसे कितना दूर है, उसके फ़ोन में कितनी बैटरी बाकी है, वो और उसका पता भी आपको देखने को मिलेगा। मैं अब एक दूसरे मेंबर को टैप करता हूँ, उसका location दिखाएगा, लेकिन वो उसका चौदह घंटा पहले का location है, मतलब कि वो चौदह घंटे से इंटरनेट से जुड़ा नहीं है या उसके फ़ोन का location ऑफ है। अब डायरेक्शन पर टैप करेंगे तो उस तक पहुंचने का रास्ता दिखाएगा और वो कितने किलोमीटर दूर है और वहाँ तक पहुँचने में कितना समय लगेगा वो भी दिखाएगा। जिसके साथ location शेयर किया है उसको see someone's real time location का ईमेल भी मिलेगा, जिसमें व्यू ऑन Google Maps के बटन को क्लिक करके भी आप मोबाइल, लैपटॉप या पीसी में भी location, एड्रेस, बैटरी वगैरह डिटेल देख सकते हो। अगर आपको मोबाइल की जगह पीसी या लैपटॉप में लाइव location देखना है तो कोई भी ब्राउज़र में maps dot google dot com खोल के या फिर Google Map सर्च करके साइट ओपन कर लीजिए। यहाँ गूगल अकाउंट से साइन इन कर लीजिए। अब लेफ़्ट साइड की तीन लाइन पर क्लिक करके location sharing पर क्लिक कीजिए। यहाँ लेफ़्ट में आपको जिस जिसने आपके साथ location शेयर किया है वो सब दिखेंगे और उनका location भी मैप पर दिखेगा। उसे क्लिक करते मैप पे आपको उसका लाइव location देखने को मिलेगा। उसके फ़ोन में कितनी बैटरी बाकी है वो और उसका पता भी देखने को मिलेगा। डायरेक्शन पर क्लिक करेंगे तो उस तक पहुंचने का रास्ता, वो कितना किलोमीटर दूर है और वहां तक पहुंचने में कितना समय लगेगा वो भी दिखाएगा। इस तरह हम अपना location एक दूसरे के साथ शेयर कर सकते हैं और Google Map पर भी लाइव देख सकते हैं। तो मिलते हैं अगले वीडियो में।